दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए गैजिट्स वाला चैनल को और बेल आइकन को दबाईए टेक्सिलेटिट लेटेस्ट वीडियोस सब से पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सुमन और आप सभी को स्वागत है तहे दिल से मेरे चैनल गैजिट लवर पर के बारे में दोस्तो क्या इस पोन में आपको 4G वोल्टी का सपोर्ट मिलता है क्या आपको इस पोन में नेटिव वीडियो कॉलिंग का ओप्शन्स मिलता है और इसका कॉल कोल्टी भी कैसा है तो दोस्तो चले सुरू करते हैं MIA1 की 4G VOLTE Video Calling Test पर दोस्तो वीडियो में जाने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट गुजारी साब से दोस्तो अगर मेरा वीडियो अपकर अच्छा लगता है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा मेरा चैनल और notification bell को जरूर दबा दीजेगा क्योंके आपको update जरूर मिलता रहेगा तो चलिए दोस्तो स्टार्ट करते हैं वीडियो दोस्तो अब देख पाड़े हो मेरे पास है MIA1 का A1 और ये लाँच हूचो का है जिसका प्राइस 14,999 है दोस्तो इससे पहले में एक बात आपसे कहना चाहता हूँ दोस्तो मैंने काफी सारी फोन का review के हैं और काफी सारी फोन में मुझे दिक्कत आ रहा है एक चीज़ का कि जैसे के Lenovo K8 Plus, Lenovo K8 Note, Moto G5S Plus ये सभी फोन में भोल्टी तो कहा जा रहा है पर native video calling का option वहाँ पर missing है यानि आपको Gio का apps इंस्टॉल करके video calling करना होगा पर इस फोन में वैसा दिक्कत तो नहीं देखने को मिल रहा है दोस्तो घबरा ये मत क्योंकि यहाँ पर 4G भोल्टी देखने को नहीं आ रहा है पर यहाँ पर HD आपको देखने को मिल जाएगा यानि यह high definition call कर सकता है यानि आप high definition पर call कर सकते हो और HD का मतलब 4G भोल्टी है तो इसको enable और disable करने के लिए आपको क्या करना होगा तो चलिए आपको पहले settings में जाना होगा settings में जाने के बाद आपको more option पर जाना होगा वहाँ पर आपको mobile networks का option देखने को मिल जाएगा और वहाँ पर जैसे के आप देख पारे हो Jio 4G का SIM मैंने SIM 1 पर लगाया है और यहाँ पर preferred network type में अगर आप जाते हो तो 4G, 3G और 2G का option मिलता है तिक उसके ही नीचे में आपको enhanced 4G LTE mode का option दिया गया है आप अगर इसको disable करते हो तो यहाँ पर HD का option चला जाता है अगर आप इसको enable करो तो यह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा HD का option यानि यह वोल्टी के जैसा ही काम करता है और एक बाद यह phone की दोनों ही SIM slot 4G वोल्टी को support करता है SIM 2 या SIM 1 आप simultaneously 4G वोल्टी को use कर सकते हो तो चलिए दोस्तों पहले एक call करते हैं और देखते हैं इसका call quality कैसा है तो चलिए यहाँ पर 1-2-1 और एक बार call करते हैं दोस्तों यहाँ पर जो speaker दिया गया है loud speaker इसका sound quality बहुत ही loud है बहुत ही clear है और बहुत ही अच्छा है साथ ही साथ जो यारपिस का call quality है call quality sound quality है वो भी बहुत ही अच्छा है दोस्तों विलीब मी यह बहुत ही अच्छा feeling सबको देगा और call quality में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा चलिए दोस्तों टेस्ट करते हैं video calling इसमें native video calling का option दिया गया है इसके लिए आपको call में जाना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा number है अगर आप यहाँ पे कोई भी number डालते हो और कोई भी आपका friend और या आपका relatives का number आप डालते हो तो आपको बाजू में ही right side में video calling का यानि native video calling का option यहाँ पे दिखाएगा तो बहुत ही अच्छा है यानि आपको native video calling का option यहाँ पे दिया गया है तो चलिए मैं मेरे एक friend को call करता हूँ video calling आज जब मैं यहाँ पे video shoot करना हूँ मेरे YouTube के लिए क्या इसा call quality आपको मिल रहा है बहुत अच्छा दर्वा है ओके पिच्चर क्या सही है और call quality इसमें आपको कैसे मिलेगा और यहाँ पे call quality आपको कैसे मिल रहा है तो दोस्तो यहाँ पे आप बहुत अच्छे से जियो 4G वोल्टी को यूज कर सकते हो और जियो 4G वोल्टी सिम भी यूज कर सकते हो और यहाँ पे native video calling का option भी दिया गया है तो यह बहुत एक अच्छी बात है जो Moto G5S Plus, Lenovo Kate Note और Lenovo Kate Plus पे मिसिं है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो जरूर सब्सकाइब कर दिजेगा मेरा चनल आपको वैलेबल कमिल जरूर दिजेगा नोटिफिकेशन बिल को जरूर दबाएगा क्योंकि आपको अपडेट मिलता रहेगा तो मेरे नेक्स वीडियो के लिए जरा वेट कीजिए बंदे मातराम जैगें